हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, बच्चों, आज हम बात करेंगे कार्तिक के महीने के बारे में, क्योंकि आज से कार्तिक मास शुरू हो गया है, जो कि 29 अक्टूबर से 27 नवंबर तक चलेगा। इस महीने के कुछ नियम होते हैं, जो भी व्यक्ति इन नियमों का पालन कर लेता है उसके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। मैं पूज्य गुरुदेव जी की कथा से सुनकर बहुत अच्छे से उन नियमों के बारे में बताऊंगी। आइए जानते हैं उन नियमों के बारे में, पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें और साथ में बने बेल बटन को दबाना भी ना भूलें, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। नंबर वन, दीपदान। हमारे शास्त्रों के मुताबिक कार्तिक मास में सबसे प्रमुख काम दीपदान करना बताया गया है। इस महीने में नदी, तालाब, मंदिरों में दीपदान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। नंबर दो, इस महीने में तुलसी पूजा करने का विशेष महत्व होता है। वैसे तो हम प्रतिदिन तुलसी पूजन करते हैं, पर इस महीने में तुलसी पूजा का महत्व कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। नंबर तीन, कार्तिक महीने का प्रमुख काम पृथ्वी पर सोना माना गया है। भूमि पर सोने से मन में सात्विकता का भाव आता है। नंबर चार, कार्तिक महीने में शरीर पर तेल नहीं लगाना चाहिए। पूरे महीने में सिर्फ एक दिन नरक चतुर्दशी के दिन ही शरीर पर तेल लगाना चाहिए। नंबर पाँच, कार्तिक महीने में दालों का सेवन नहीं करना चाहिए। इस महीने में उड़द, मूंग, मसूर, चना, मटर तथा राई का सेवन करना वर्जित माना गया है। नंबर छः, कार्तिक में ब्रह्मचर्य का पालन करना अति आवश्यक है। इसका पालन ना करने पर पत्नी और पति दोनों को दोष लगता है। नंबर सात, कार्तिक मास का व्रत करने वालों को चाहिए कि वो अपने ऊपर संयम रखे, कम बोले, किसी की निंदा चुगली या किसी से लड़ाई झगड़ा ना करे। वैसे तो सभी को इन नियमों का पालन करना चाहिए, लेकिन जो कार्तिक में व्रत करने का संकल्प लेता है उसके लिए इन नियमों का पालन अति आवश्यक होता है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलती हूँ एक अच्छी बात के साथ। जय जय श्री राधे।